वेल्कम टू जालाबापू पिज्जन फार्म रंट ब्रीडिंग पेर नो सेल सो पोस्ट है क्वारेटी कैसे किया आती हुए है रंट में इस वज़े से वीडियो है तो जो ये मेल है उसकी साइज है कम से कम अठा है या उन्निस और जो फी मेल है वो 16 के आसपास है 16, 17 के आसपास ओकी ये फी मेल है और ये जो भाई साब है ये मेल है मेल थोड़ा ओल्ड हो गया मेरे पास लेकिन अभी भी इसके चिक वगेरा सब निकल रहे है देखिए इसने अभी माला लगाया था चिक इसका निकल चुका है मेरे पास एक ही सिंगल पीस ही है और अभी बहुत छोटा है सेल के लिए नहीं है तीन है मेरे पास रंट में ब्रीडिंग पेर ब्रीडिंग इसका स्टार्ट है बच्चे अभी अवलिबल नहीं है क्योंकि दो बार के चिक इसके निकल के सेल कर दिये मैंने और एक बार के चिक बगड़ गए इसके सबसे बड़ी खासियद फ्रेंट रंट में एक ही चीज ये एक लंब़ा ही है इसकी जो लंबा आता है प्लस दुसरा पॉइंट है उसकी चाथी ऐसी मेडवने की तरह गोल होनी चाहिए फिल मिल देख लीजिए आप मिल देख लीजिए चाती जो छोटी नहीं होनी चाहिए वो क्रोस बोला जाता है उसको दूसरी आँखों में रिंग होती है इसके और बाकी तो आप नर्मली देख सकते हैं और कुछ खासियत नहीं है लेकिन छाती बड़ी होनी चाहिए लंबई होनी चाहिए आँखों में रिंग होनी चाहिए और नोज थोड़ा सा थोड़ा सा बड़ा होता है इसका देख लीजिए दो और पेरे हम देख लेते हैं आपको कैसा लगता है वीडियो में कमेंट जरूट कीजिए देखिए दो पेर ये वाली है मेरे पास सेल में नहीं है सेल मटे न थी आ रही पेर कौनाई लोकोंने इंदी मां खबर नथी पड़ती आने मारी साथे वाते इंदी मां करेशे गुजराती वह से चताई मैं पहला पन कई हुछे के वो गुजराती चूँ बेचराजी थी चूँ मैं सना जिल्ला मां बेचराजी आवेलू चे गुजरात मा अर अंटनी पेर सेल माटे ना थी इंफोर्मेशन माटे में वीडियो आपे लो जे आना बच्चा तेर अविलिबल ना थी मारी पासे पन टुक सम्में मा बच्चा दमने मली जेसे ब्लेक क्रीम चोकलेट ग्रे बे पेर जुदी जे एक पेर दमने आगर बताई में अनी खासियत जेशे लंबाई जे अनी छाती जे आक नी अंदर रिंग अने मोटू नाक जो इलो एनी साइज फी मेल मारी पासे बद्दी सोड सतर नी आजू बाजू छे अने मेल जे अडार उगणी नी साइज माँ छे सेल पोस्ट न थी आ सो पोस्ट छे तो केवाल आगे जे तमने वीडियो हमारा कबूतर कमेंट जरूर थी करो मने जेने पन कबूतर जो ही हमने कोल डाइरेक करी सके जे अने नॉर्मल गुजराती माँ बात करिए कि गुजराती माँ इन्फरमेशन पन आपिस आपड़े गुजराती ने हैं इन्दी बे लेवगाज में इन्फरमेशन आप सू आतियरे डी वर्मिंग एटले जे पेट माँ क्रूमी होई करमी हां कबूतर ने एनी प्रक्रिया चालू जे मारा फाम उपर तो टूक समय में यनो वीडियो पना आपड़े मुक्सू तमने कबूतर केवा लागेशन रंट कमेंट जरूर थी करो उपन जयतनों मेडिकल बबत मा काम होई कबूतर जोई है तो मारो नंबर लखे लो जो इसे वीडियो नहीं अंदर तो मैं मने डाइरेक कुल कर इसको चो पारसल टांसपोर्टेशन तमने गुजरात में कोई पन जग्या है जोई है तो मली जैसे तो फ्रेंड पिजियन केसे लगी आपको रंट जरूर से कमेंट करे मुझे तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं और हाँ डी वर्मिंग की प्रक्रिया भी चालू है फाम पर दो दिन से मैं उसी में लगा हूँ इसलिए वीडियो नहीं आया कुछ उसका भी वीडियो डी वर्मिंग हम कैसे करते हमारे फाम पे और क्या क्या उसके फाइदे मतलब डी वर्मिंग नहीं करने से क्या नुकसान है वो भी हम बताएंगे तो फिर से कुछ नया लगे कल आएंगे हम गुडबाई